अस्सलाम वालेकुम viewers, this is me Hamza और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel Hamza Honey World. तो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि YouTube कितने पैसे पे करता है, YouTube कब पे करता है और YouTube किस तरीके से पे करता है। तो ये सारे टॉपिक हम इसी वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। तो जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो kindly do subscribe my channel. ये रेड कलर का जो बटन है इसको क्लिक कर दीजिए और इसके साथ बेल आइकन को भी क्लिक कर दीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियोस के बारे में बर वक्त नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यूट्यूब कब पे करता है। अगर आपने यूट्यूब चैनल क्रिएट किया है तो आपको उसके लिए एक ऑथेंटिक जीमेल की ज़रूरत होती है। आपने यूट्यूब चैनल क्रिएट कर लिया, उसके बाद आपको चैनल के ऊपर वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स और four thousand watch hour time, public watch hour time required होता है और उसके अंदर आपकी मिनिमम थ्री वीडियोस और मैक्सिमम आप जितने भी वीडियोस बनाते हैं उससे आपको, यानी उससे कोई सरोकार नहीं, मिनिमम थ्री वीडियोस आपकी रिक्वायर्ड होती हैं। जब आपने चैनल को वन वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स और four thousand watch watch hours आपके कंप्लीट हो जाते हैं तो फिर आपका चैनल जो है वो यूट्यूब मोनेटाइजेशन के लिए आप फॉरवर्ड कर देते हैं। उसके अंदर सबसे पहला जो स्टेप होता है, आप यूट्यूब की कुछ सेटिंग्स uh, करते हैं जिसके अंदर आपको यूट्यूब की कुछ पॉलिसीज़ को एग्रीमेंट करना पड़ता है। उसके बाद सेकंड नंबर पे आपको एडसेंस का अकाउंट बनाना पड़ता है। वो आपको गूगल एडसेंस का अकाउंट जो है वो यूट्यूब का सेकंड ऑप्शन होता है जिसके अंदर आपको गूगल एडसेंस अकाउंट बनाकर उसको वेरीफाई करना होता है। और यूट्यूब का जो आ, ये प्रोसीजर होता है ये आपको गूगल खुद ब खुद स्टेप बाय स्टेप जो है वो फॉलो कर देता है। और इसके बाद आपका थर्ड नंबर पर जो प्रोसेस होता है वो आपका प्रोसेस होता है कि आपका जो चैनल है वो अंडर रिव्यू चला जाता है और अंडर रिव्यू के जब बाद अगर आपका चैनल के अंदर फोर थाउजेंड वॉच आवर्स और वन थाउजेंड सब्सक्राइबर्स अगर आपने कंप्लीट कर लिए हुए हैं तो आपका चैनल मोनेटाइज हो गया। अब जैसे कि आपका चैनल मोनेटाइज हो जाता है, उससे पहले आपकी अगर व्यूज़ आए हुए हैं या आपका वॉच आवर्स वॉच टाइम जो है वो बहुत ज़्यादा आपने गेन कर लिया तो उससे आपके YouTube channel पर अगर एड्स चल भी रही थी उससे आपके चैनल को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, यानी उससे आपको कोई अर्निंग नहीं होने वाली। अर्निंग स्टार्ट होती है मोनेटाइजेशन के बाद। सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए कि जो YouTube की मोनेटाइजेशन ऑन हो जाती है, यानी आपका मोनेटाइजेशन वाला प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपके वीडियो के ऊपर जब डॉलर साइन ऑन हो जाता है, यानी मोनेटाइजेशन ऑन हो गई, उसके बाद आपको जो व्यूज़ मिलते हैं, आपको जो उसके ऊपर वॉच टाइम मिलता है और उसके ऊपर जो एड्स चलती हैं, बेसिकली उसका सारा का एक प्रोसेस है, उसके अंदर आपको पैसे मिलते हैं।
बेसिकली आपको व्यूज़ के पैसे नहीं मिलते। सबसे पहली बात तो आप क्लियर कर लें अपने दिमाग में, व्यूज़ के कोई पैसे नहीं मिलते, ना ही आपको वॉच आवर्स के पैसे मिलते हैं। बेसिकली पैसे आपको मिलते हैं कि जो ऐड आपके YouTube channel के ऊपर चल रही होती है, यानी एक होता है सी पी एम, एक होता है आर पी एम और एक होता है estimated revenue. C P M basically होता है कॉस्ट पर माइल रेवेन्यू। जो ऐड आपके जो कंपनी आपकी वीडियो पर ऐड चलाती है, पैंतालीस परसेंट यूट्यूब अर्निंग उसमें से होती है और पचपन परसेंट आपको यूट्यूब फराहम करता है आपकी ऐड के ऊपर। तो यानी जो ऐड आपकी चल रही है जिस वीडियो के ऊपर, वो ऐड का पैंतालीस परसेंट आपको मिले, पैंतालीस परसेंट यूट्यूब रखता है और पचपन परसेंट आपको मिल जाता है। यानी इस तरीके से अर्निंग होती है। अगर आपके वन थाउजेंड व्यूज़ हुए हैं तो आपको वन थाउजेंड के ऊपर अगर आपकी ऐड जो है वो लोग नहीं देख रहे, और एक वो चैनल जिसके ऊपर लोगों ने वन थाउजेंड व्यूज़ दिए हैं लेकिन उन्होंने ऐड को भी देखा है, तो उससे आपकी रेवेन्यू अच्छा होगा उस बंदे की निस्बत जिसकी ऐड आपने नहीं देखी, उस बंदे को रेवेन्यू नहीं जाएगा या बहुत कम जनरेट होगा। और सेकंड नंबर पर एक और चीज़, एक फैक्टर है कि आपका जो चैनल है वो किस चीज़ से रिलेटेड है। अगर ऐसा बंदा जिसके चैनल के ऊपर व्यूज़ आ रहे हैं वन थाउजेंड व्यूज़ हैं, यानी एक वीडियो के ऊपर वन थाउजेंड व्यूज़ हैं, और वो वीडियो जो है वो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, बिजनेस से रिलेटेड है, या इस तरीके का कंटेंट है जो कि एड्स उसके ऊपर चल रही हैं इस तरीके की, यानी टेक्नोलॉजी से हवाले एड्स चल रही हैं, तो ऐसा जो जो वेबसाइट से रिलेटेड जो इंफॉर्मेशन जो बंदा फ्राहम करता है यूट्यूब पर, उसको ज़्यादा पैसे मिलते हैं बानिस्बत उसके जो व्लॉग्स बनाते हैं या जिनका ऑर्डिनरी कंटेंट होता है। ऐसे लोगों को चैनल के ऊपर व्यूज़ तो मिल रहे होते हैं, लेकिन उन लोगों की निस्बत उनकी कमाई कम होती है जिनका टेक्नोलॉजी से रिलेटेड या बिजनेस रिलेटेड जो है प्लेटफॉर्म वो मुहैया कर रहे होते हैं यूट्यूब पर। तो ये बात एक क्लियर हो गई जहन में कि आपको जो पैसे मिलते हैं वो व्यूज़ की बुनियाद पर नहीं मिलते, बल्कि कंटेंट की बुनियाद पर मिलते हैं। और सेकंड नंबर पे उसके ऊपर एड्स किस किस्म की चल रही हैं उसके ऊपर मिलते हैं। यानी एक बंदे की जो वीडियो है वो अगर सत्ताईस मिनट लंबी है या अट्ठाईस मिनट लंबी है, लेकिन वो एक वीलॉग की वीडियो है, तो उसके ऊपर जितनी भी एड्स चलेंगी वो एक ऑर्डिनरी एड्स चलेंगी, एक नॉर्मल एड्स चलेंगी, तो उससे उसको उतना रेवेन्यू जनरेट होगा। और दूसरा पर्सन जिसकी वीडियो आठ मिनट की है और उसके वीडियो के ऊपर एड्स चल रही हैं बाहर से, यानी वो एड्स जो है वो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, चाहे वो पाकिस्तान से देख देखी जा रही है या बाहर से देखी जा रही है, लेकिन उस पर टेक्नोलॉजी के हवाले से एड्स चल रही हैं, तो वो एड्स के ज़्यादा पैसे मिलेंगे।
थर्ड नंबर पर फैक्टर आ जाता है कि पैसे ज़्यादा कैसे मिलते हैं। एक पर्सन अगर वीडियो बनाता है इंग्लिश में, यानी वो कंटेंट जो क्रिएट कर रहा है वो वर्ल्ड वाइड, क्योंकि लैंग्वेज जो है पाकिस्तान की, पाकिस्तान और इंडिया में ज़्यादातर उर्दू बोली जाती है, हिंदी बोली जाती है, तो ऐसा कंटेंट जो है वो पाकिस्तान इंडिया में ज़्यादा देखा जाता है। लेकिन अगर एक पर्सन ऐसा कंटेंट बनाता है जो कि उसकी video world wide Canada, France, Italy, Japan, U K, U S A वगैरह में देखी जा रही है, तो वहाँ पे जो एड्स चल रही हैं वहाँ पे एड्स का रेट जो है वो पाकिस्तान की निस्बत बहुत ज़्यादा होता है, तो उसको वहाँ से जो अर्निंग आएगी वो पाकिस्तान के मुकाबले में बहुत ज़्यादा होगी। तो ये तीनों फैक्टर्स जो थे ये YouTube की अर्निंग में बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा करते हैं। अब चलते हैं कि YouTube कब पे करता है। जब आपकी एडसेंस अकाउंट के अंदर आपके वीडियो, जब आपके एडसेंस अकाउंट के अंदर हंड्रेड डॉलर कंप्लीट हो जाते हैं, यानी हंड्रेड डॉलर आपके कंप्लीट हो गए, उसके बाद आपकी वेरिफिकेशन पिन आती है, वो आपको आपके घर के अंदर मसूल होगी। जब आपका वेरिफिकेशन पिन आपको आ जाएगा, वो वेरिफिकेशन पिन आप उसके उसके ऊपर एंटर करेंगे, then आपको एक ऑप्शन मिलेगा कि आप अपना बैंक अकाउंट जो है उसके ऊपर एंटर करें, यानी ऐड पेमेंट मेथड करें। जब आपका ऐड पेमेंट मेथड सक्सेसफुली कामयाब हो जाएगा तो उसके बाद आपने उसमें अपना जो एडसेंस का अकाउंट है जिसके नाम पर बनाया है उसी के नाम पर आपने बैंक अकाउंट ओपन करके उसके अंदर आपने उसकी डिटेल्स एंटर कर देनी है। सबसे पहले उसका नाम, आई बी एन नंबर और स्विफ्ट कोड, ये तीन चीज़ें जो हैं आपने एंटर करनी है। I B N number international bank account number होता है और स्विफ्ट कोड हर बैंक का एक स्विफ्ट कोड होता है जो कि आपने एंटर करना है। स्विफ्ट कोड एंटर करने के बाद आपका जो अकाउंट है वो उसके अंदर रजिस्टर्ड हो जाता है। उसके बाद हंड्रेड डॉलर्स की जो थ्रेशहोल्ड पेमेंट है जो यूट्यूब की तरफ से एडसेंस में ऐड हो रही होती है वो आप निकलवा सकते हैं। और लास्ट पे बात रह जाती है कि अब जो YouTube की इनकम आपको फर्स्ट इनकम आ जाती है, उसके बाद अगर आपने नेक्स्ट जो इनकम जनरेट करनी है उसके लिए भी आपको हंड्रेड डॉलर का थ्रेशहोल्ड कंप्लीट करना पड़ेगा, यानी हंड्रेड डॉलर एवरी टाइम आपको कंप्लीट करने पड़ेंगे। Then आप YouTube से इनकम जो है वो एडसेंस में वो जो जमा हो रही होती है वो आप निकलवा सकते हैं। अब YouTube की इनकम कब आती है, अकाउंट में कब आती है? मिसाल के तौर पर आपने यकम जनवरी से आपका चैनल मोनेटाइज हो जाता है और उसके ऊपर जो वीडियोस हैं पुरानी और नई वीडियोस जितना भी उसका इनकम जनरेट हो रही होती है वाई टी स्टूडियो के अंदर to day two days delayed के साथ वो इनकम जो है वो आपको शो हो रही होती है वीडियोस बाय वीडियोस, यानी इस वीडियो ने इतने पैसे अर्न किए हैं, इस वीडियो ने इतने पैसे अर्न किए हैं। लेकिन वो जो फाइनल इनकम है वो आठ से बारह तारीख के दरमियान आपके जो adsense account के अंदर उसके ऊपर शो होने लग जाती है। उसके बाद आपकी जो अकाउंट में जो adsense account में जो इनकम शो हो रही होती है वो इक्कीस से पच्चीस तारीख के दरमियान आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाती है। तो ये जो सारी इन्फॉर्मेशन थी ये न्यू यूट्यूबर्स के दिमाग में आ रही थी, लिहाजा ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो से आपके तमाम मसले मसाइल, आपके तमाम क्वेश्चंस जो हैं वो क्लियर हो गए होंगे कि YouTube कितने पैसे पे करता है और कितने पैसे कब यानी वो पे करता है और कब आपकी इनकम जो है वो आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र होती है। एक लास्ट चीज़ मैं आपको बता दूं कि YouTube पे अगर आप इनकम ज़्यादा जनरेट करना चाहते हैं तो अपनी वीडियो की जो लेंथ है वो आठ मिनट से ज़्यादा करें, क्योंकि आठ मिनट से जो ज़्यादा की वीडियो होती है उसके ऊपर मल्टीपल एड्स जो हैं वो चलती हैं। यानी एक वीडियो जो है वो सात मिनट की, चार मिनट की, तीन मिनट की वीडियो है, उसके ऊपर या तो स्टार्टिंग में ऐड चलेंगी या एंड में ऐड चलेंगी, उससे आपको इनकम जो है वो कम जनरेट होती है। ऐसी वीडियो जो आठ मिनट की होगी उसके ऊपर मल्टीपल एड्स के ऑप्शन हम खुद क्रिएट कर सकते हैं, यानी उसके ऊपर आपकी जो एड्स हैं वो स्टार्टिंग पे, मिड में कहीं भी स्टार्ट हो सकती है और जो है एंड पे भी वीडियो के ऊपर ऐड चल सकती है। जैसे एक मिसाल है, एक ड्रामा है आठ यानी एक घंटे का ड्रामा है, तो उसके अंदर आप देख सकते हैं कि सम टाइम ऐसा होता है कि एक ड्रामा चलते चलते यूट्यूब पर एक ड्रामा की सीरियल जो है अपलोड की जाती है, तो उसके ऊपर स्टार्टिंग में भी ऐड चल जाती है, दरमियान में भी दो तीन चार बार एड्स चलती हैं और एंड में भी एड्स चलती हैं। तो ये जो एड्स का सबसे ज़्यादा फैक्टर है उससे आपकी अर्निंग होगी। तो अपनी वीडियो की जो लेंथ है वो आठ मिनट से अबव करें, जिससे आपको आपकी जो अर्निंग है वो ज़्यादा हो सकती है। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही है। I hope so कि आपकी आपको आज की वीडियो से काफ़ी फ़ायदा हो गया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।